हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है radha ka ghar. Radha अपने मायके जाने के लिए तैयार हो रही है। तो चलो देखते हैं आज के गाने में क्या होने वाला है।
अरे वाह, आज के अखबार में तो मौसम बहुत ही साफ लिखा है। अभी हम जाने में कोई परेशानी नहीं होगी। चलो अच्छा है, सासू माँ के घर अच्छे से पहुँच जाएंगे। अरे ओ Radha, क्या तुम तैयार हो गई हो या मैं अपनी बाइक साफ कर लूं?
अरे हर्ष के पापा, अभी तो मुझे थोड़ा सा समय लगेगा, मैं तैयार हो रही हूँ। थोड़ा समय तो दीजिए तैयार होने के लिए। और अभी तक मेरा लल्ला भी सो रहा है, देखिए ना सोते हुए मेरा लल्ला कितना प्यारा लग रहा है। और आप अपनी बाइक मत धोइएगा, धोते धोते आपको तो शाम हो जाएगी, फिर हम लेट हो जाएंगे।
ठीक है Radha. अरे मैंने तो पूरी अखबार ही पढ़ ली है, अभी क्या करूं? अरे हाँ, आज तो गैया को चारा ही नहीं दिया। चलो गैया को चारा दे देता हूँ।
और फिर मोहन गैया को चारा देने के लिए वहां से चला जाता है। हम्म, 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 अरे ये लिपस्टिक का कलर कितना अच्छा है, ये मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, इसीलिए तो मैं ये बार बार लगाती हूँ। और मेरा लल्ला कितना प्यारा लग रहा है सोते हुए, अभी तक नहीं उठा, ये बहुत सोता है, आलसी बन गया है मेरा लल्ला अब तो। जब तक ये सो रहा है तब तक मैं अच्छी तरह तैयार हो जाती हूँ, नहीं तो मेरा लल्ला मुझे तैयार ही नहीं होने देता। हम्म, हम्म, अरे वाह वाह, कितनी अच्छी लग रही है।
अरे प्यारे गैया, आज हम Radha की माँ को मिलने के लिए जा रहे हैं, तो मैं शाम तक वापस आ जाऊंगा। तुम किसी बात की चिंता मत करना। मैंने तुम्हें चारा डाल दिया है और पानी भी डाल दिया है। चलो अभी मैं जाकर देखता हूँ Radha तैयार हुई है या नहीं। ठीक है ना गैया? अरे Radha, क्या तुम तैयार हो गई हो या तुम्हें तैयार होने के लिए अभी और भी समय चाहिए? अरे जल्दी करो, अगर तुम्हें समय लगेगा तो मैं अपनी बाइक साफ कर लेता हूँ।
अरे हर्ष के पापा, आपको हर समय जल्दी जल्दी क्यों रहती है? आपने कहीं जाना है क्या? मुझे अच्छी तरह तैयार तो होने दीजिए। देखो अभी तक मेरा लल्ला भी सोया हुआ है और आपने तो कहा था कि मयूरी भी आने वाली है, अभी तक वो भी नहीं आई है, उसका तो इंतज़ार कर लेते हैं।
ठीक है ठीक है Radha, शांत रहो शांत रहो, मयूरी भी आने वाली होगी। चलो मैं जब तक जाता हूँ और किचन में से जाकर पानी पी लेता हूँ, मुझे तो बहुत ही प्यास लग रही है।
अरे आज तो मैं Radha आंटी के साथ उनकी मम्मा के घर जाऊंगी, वहाँ पर मुझे बहुत ही मज़ा आता है। उनकी मम्मा तो अच्छे अच्छे पकवान बनाती है और वो आलू के परोठे तो बहुत ही अच्छे बनाती हैं। Radha आंटी, Radha आंटी। अरे मयूरी बेटा, तुम तो बड़ी ही सुंदर लग रही हो, आज तुम नहा कर आई हो इसलिए तुम इतनी सुंदर लग रही हो, बहुत प्यारी लग रही हो तुम तो। Radha आंटी आप भी बहुत सुंदर लग रहे हो, आप तो जैसे लग रहे हो कि आज आप कहीं पार्टी में जा रही हो।
<laughs> अच्छा मयूरी बेटा, चलो अब तुम आ गई हो तो हम अब चलते हैं। मैं तुम्हारे अंकल को बुलाती हूँ। अरे सुनते हो, मयूरी आ गई है, चलो अब हम चलते हैं।
चलो अच्छा है, मयूरी भी आ गई है, अभी हम चलते हैं। ठीक है राधा, मैं अपनी मोटरसाइकिल निकाल कर लेके आता हूँ। चलो फटाफट बाइक लेके आता हूँ।
तभी मोहन अपनी बाइक लेने के लिए वहाँ से चला जाता है। अरे मेरे लल्ला, चलो जल्दी से उठ जाओ, अब हम तुम्हारी नानी के घर चलेंगे। चलो चलो जल्दी से उठ जाओ, मैं तुम्हें अपनी गोदी में बिठा लेती हूँ। चलो मेरे लल्ला जल्दी से उठो ना, तुम इतने आलसी क्यों हो गए हो? एक मिनट राधा आंटी, मैं अभी रसोई में से पानी पी कर आती हूँ। अभी मयूरी रसोई में पानी पीने के लिए चली जाती है। अरे यहाँ पर तो गिलास ही नहीं है, हम्म, कहाँ पर है गिलास? ले। और तभी वहाँ अचानक से आग लग जाती है। अरे अंकल अंकल जल्दी से आइए, रसोई में आग लग गई है।
अरे ये क्या हुआ, ये आग कैसे लग गई? अरे बेटा तुम अभी तक यहाँ पर खड़ी हो, चलो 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 रसोई में से जाओ, मैं फटाफट पानी लेके आता हूँ और इस आग के ऊपर पानी डालता हूँ।
मोहन फटाफट आग बुझाने के लिए पानी लेके आता है। तभी मोहन पानी से आग को बुझा देता है।
शुक्र है ये आग बुझ गई, मैं तो पानी लेके आने में ही थक गया, इतनी तेज भागना पड़ा।
अरे हर्ष के पापा, आप जमीन में क्यों बैठे हुए हैं? क्या हुआ? और आपने रसोई में इतना धुआं धुआं क्यों किया हुआ है? जल्दी कीजिए, हम लेट हो रहे हैं।
अरे राधा क्या बताऊं, रसोई घर में तो आग लग गई थी। मैं फटाफट गैया का पानी लेके आया और पानी डाला, तब आग बुझी। इसके लिए धुआं धुआं हो गया है। चलो शुक्र है जल्दी से बंद हो गई, वरना तो हमारा घर ही जल जाता।
और उसके बाद राधा और हर्ष मयूरी के साथ मायके चले जाती हैं। तो दोस्तों आज की कहानी में बस इतना ही। आपको कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।